Hello friends, welcome back to my channel. मैं शशि डागर Shashikitijori में आप सभी का स्वागत करती हूँ। मैं आज शेयर करने वाली हूँ हरे लहसुन, हरी मिर्ची और अदरक के अचार की रेसिपी। ये अचार खाने में इतना टेस्टी और चटपटा है कि अगर आप खाने के साथ आधा चम्मच भी इसे ले लेंगे तो ये आपके खाने के स्वाद को दोगुना नहीं चार गुना कर देगा। इसमें हमने जो भी चीज़ें ली हैं वो सभी पौष्टिकता से भरपूर हैं और इसे बनाना भी बहुत आसान है, एकदम यूनिक तरीका है। तो चलिए देर न करते हुए इसे बनाना शुरू कर लेते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम लहसुन लिया है, साथ में 150 ग्राम बिल्कुल हरा ताज़ा धनिया लिया है। इन्हें साफ करके 2-3 बार पानी से धोकर पानी खूब अच्छे से सुखा लेना है। कपड़े के ऊपर फैला दें धूप में या फिर हेयर ड्रायर से इसका पानी खूब अच्छे से सुखा लें। 100 ग्राम अदरक और 100 ग्राम हरे वाली मिर्ची ली है, इन्हें भी धोकर सुखाकर ग्रेट कर लेंगे अदरक को और हरी मिर्ची को कूट लेंगे। हरे लहसुन को भी अच्छे से हमने धोकर सुखाकर इसका ऊपर वाला छिलका इस तरह से हटा लेना है और आगे के पोर्शन को काट कर इसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। पहले इसका सफेद वाला पार्ट कट कर लेंगे। पत्तियों को जितना छोटा हो सके काट लें। आप इसे चॉपिंग बोर्ड पर रखकर काटें या इस तरह से हाथ से काट सकते हैं। ये देखिए मैंने इसे कट कर लिया है। अब करेंगे आगे का प्रोसेस, यानी कि सफेद वाले पार्ट को भी कट कर लेंगे। ये मैं सफेद वाले पार्ट को भी कट कर रही हूँ, लेकिन मैं इन्हें अलग रखूंगी। और आपको लगता है कि इसमें अभी थोड़ी सी नमी बाकी है, यानी कि पानी बचा हुआ है, तो इसे कुछ देर के लिए कपड़े पर फैलाकर अच्छे से सुखा दें ताकि इसमें कुछ पानी बचा हुआ हो तो वो सूख जाए और हमारा अचार लंबे समय तक खराब न हो। और यहाँ देखिए लहसुन की हरी पत्तियों को और सफेद वाले पार्ट को हमने काट लिया है, साथ में हरी मिर्ची को भी काट लिया और अदरक को ग्रेट कर लिया है। अब हरी मिर्ची को हैंड मिक्सर में दरदरा कर लें या फिर मोम दस्ते में, जिसे खलबट्टा कहते हैं, उसमें कूट लें या फिर मिक्सी में इस तरह से डालकर चर्न कर लें। ये देखिए मैंने इसे दरदरा कर लिया है। इन्हें ज्यादा बारीक हमें नहीं करना और एक अलग से बर्तन में निकाल लेंगे। ये देखिए हमने इन्हें दरदरा कर लिया है। मिर्ची की क्वांटिटी आप कम या ज्यादा भी कर सकते हैं। अब लहसुन के पत्तों को भी दरदरा कर लेंगे। मिक्सी में ये जल्दी हो जाता है और हमारे टाइम की भी बचत होती है, इसलिए मैं मिक्सी में डालकर कर रही हूँ। लहसुन जोड़ों के दर्द में बहुत फायदा करता है और डाइजेशन पावर को भी बढ़ाता है और इम्यून सिस्टम को भी मजबूत करता है, यानी कि लहसुन गुणों की खान है। तो सर्दी में आप इसका यूज जरूर करें। ये देखिए हमने ग्रीन पत्तों को तो दरदरा कर लिया है, अब व्हाइट वाले लहसुन को भी दरदरा कर लेंगे और इसे भी हमने दरदरा कर लिया। अब अगर आपके पास ये ग्रीन वाला लहसुन नहीं है, नॉर्मल वाले लहसुन से भी आप इस चटनी को बना सकते हैं, वो भी इसी सेम प्रोसेस से बन जाएगा और टेस्ट भी अच्छा रहेगा। लहसुन, हरी मिर्च और अदरक को दरदरा करके तैयार कर लिया है। हरे धनिया को भी काट कर थोड़ी देर और सुखा दिया। गैस पर रखेंगे एक पैन। पैन में लेंगे एक बड़ा चम्मच सौंफ, एक छोटी चम्मच जीरा, एक छोटी चम्मच मेथी और 2 चम्मच राई। राई नहीं है तो इसकी जगह पर आप काली सरसों ले लें और इसे जरा सा भून लें, यानी कि इसमें अगर कोई नमी होगी तो वो निकल जाएगी। जरा सा भूनने के बाद इसे निकालें, ठंडा करें और फिर मिक्सी में डालकर सारे मसालों को दरदरा कर लेना है। इन दरदरे मसालों से ये अचार इतना टेस्टी और मज़ेदार बनेगा कि आप इसे बनाते ही खाना चाहेंगे और ये अचार बोरिंग से बोरिंग खाने में भी जान डाल देता है। अब एक कढ़ाई में 100 ग्राम सरसों के ऑयल को गर्म करेंगे और गैस को लो कर देंगे। उसके बाद इसमें एक छोटी चम्मच हींग और 1 चम्मच हल्दी, 1 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डालें, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। 1 चम्मच धनिया पाउडर डाल दें अगर है तो, और इसी समय पर ग्रेटेड अदरक इसमें ऐड कर देंगे। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। इस मेथड से आप ये अचार बनाएंगे तो ये साल भर भी खराब नहीं होगा। अब हरी मिर्च को भी इसमें डाल देते हैं। अच्छे से मिक्स करके इसी समय पर लहसुन डालें। इस समय पर गैस को ऑफ कर दें और अच्छे से लहसुन को मिक्स करने के बाद इसमें 3 बड़े चम्मच यानी कि टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दें, क्योंकि अचार में नमक ज़्यादा ही होता है। कम नमक है तो थोड़ा नमक बाद में भी डाल सकते हैं। नमक को अच्छे से सारी चीज़ों में मिक्स करेंगे। थोड़ा सा आप इसमें काला नमक भी डाल सकते हैं ताकि लहसुन का अचार सालों तक चले। अब इसमें ग्राइंडेड मसाले डालें और अच्छे से मिक्स करें। 1 चम्मच इसमें अमचूर पाउडर डालें। ये बड़ी चम्मच भर के मैंने डाली है, आपके पास छोटी चम्मच है तो 2 चम्मच डाल दें। अच्छे से सारे मसालों को मिक्स करें। कढ़ाई गरम है, इसी में सब अच्छे से बन जाएगा। इस अचार को हमें ज़्यादा नहीं पकाना होता है। ग्रीन लहसुन के इस चटपटे अचार को आप रोटी, पूरी, पराठा या फिर दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, यानी कि स्वाद में तूफान ला देता है। अब पानी को बिल्कुल अच्छे से सुखाया हुआ धनिया इसमें डाल देंगे, जो हमने पहले से ही काट कर थोड़ा सा हवा में फैला दिया था। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। सबसे लास्ट में हमने धनिया को डाला है। ये बहुत ही फ्रेश धनिया है, बहुत ही जल्दी हो जाएगा क्योंकि सारी चीज़ें अभी तक बहुत ही गर्म हैं। इसे हमें ज़्यादा पकाना ही नहीं होता है, क्योंकि आप इसे ज़्यादा नहीं पकाएंगे तो ये ज़्यादा दिनों तक चलेगा। अगर आपको इंस्टेंट बनाकर खाना है, यानी कि थोड़े ही दिनों में आपको इसे ख़त्म करना है, तो आप इसे थोड़ी देर पका लें। इतना टेस्टी और मज़ेदार बनता है कि ऐसा अचार आपने कभी नहीं खाया होगा और नहीं बनाया होगा। आप इसे बनाते ही तुरंत भी खा सकते हैं। ये बहुत ही चटपटा, तीखा और बहुत ही हेल्दी अचार बनकर तैयार होता है। इसे आप हरे लहसुन की चटनी भी कह सकते हैं या फिर कहें अचार, लेकिन है बहुत ही मज़ेदार। ये आपको बेहद पसंद आएगा और आपको ये पसंद आता है तो इसे ढेर सारा लाइक दीजिए और इसे अपने फैमिली फ्रेंड्स में भी ज़रूर शेयर कीजिए। दोस्तों, आपको इसमें तेल कम लगे तो बाद में थोड़ा तेल गरम करके और ठंडा करके आप इसमें डाल सकते हैं। वैसे भी ये कुछ दिनों के बाद ऑयल छोड़ने लग जाता है क्योंकि ये बहुत ही मुलायम हो जाता है, तो इसे चलाते रहें।
और सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे नीचे उतारें और ठंडा करें। उसके बाद इसमें 1 चम्मच सिरका डाल दें। कोई भी सिरका आप इसमें डाल सकते हैं। सिरका डालने से इसकी शेल्फ लाइफ लंबी होती है। और अगर आपके पास सिरका नहीं है तो इसमें एक नींबू का रस निचोड़ दें, इससे भी ये थोड़ा खट्टा खट्टा और बहुत ही टेस्टी बनेगा। और ये देखिए ये कितना मज़ेदार बना है। ये देखिए यहाँ मैंने खूब अच्छे से इसको साफ कर लिया था और थोड़ी देर धूप भी दिखा दी थी। अब इस अचार को इस कंटेनर में भर लेंगे। इसमें भरने के बाद में इसे 4-5 दिन तक धूप दिखा दें। ये बहुत ही मस्त अचार बन जाएगा और खाने के लिए बिल्कुल रेडी हो जाएगा। ये सभी चीज़ों के साथ जो हमने बनाया है ये बहुत ही हेल्दी चीज़ें हैं, तो आप भी इन सर्दियों में इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना। ये अदरक, लहसुन और हरे धनिए का मस्त अचार बना है, ये सालों साल ख़राब नहीं होगा। आपको ये अचार की रेसिपी अगर पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और ट्राई करके हमें कमेंट ज़रूर कर देना, क्योंकि आपके एक कमेंट से बहुत ज़्यादा हौसला हमें मिलता है। आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो उसके लिए आपका thank you. अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल न भूलें, ताकि मेरी अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिले। Thank you for watching. Have a nice day. Stay healthy and be happy.